SAKHI SAHELI.
सभी सखियों सहेलियों को Manju DWIVEDI
और RENU CHATURVEDI का नमस्कार, नमस्कार।
नमस्कार। रेणु जी, जीवन में सभी रसों का होना बहुत आवश्यक है, तभी कहते हैं कि जीवन का संपूर्ण मजा लिया जा सकता है।
हम्म।
उसी तरह अगर खाने की बात करें तो खाने में भी बहुत सारे रस होते हैं, तीखा, चरपरा, खट्टा, मीठा, कड़वा, इन सब रसों को जब मिलाया जाता है या फिर यूं कहें कि जीवन में सभी अगर रसों का उपयोग किया जाए तब खाने में संपूर्णता आती है।
हम्म। ऐसा?
<laughs> ऐसा हमने सुना है।
लेकिन <laughs> नहीं, बिल्कुल आती ही आती है, लेकिन हाँ कुछ कुछ चीज़ों का ख्याल भी रखना चाहिए कि भाई अगर हम केवल मीठा मीठा खा रहे हैं तो उसके संग बिल्कुल खट्टा कुछ ना खा लें, या कुछ खट्टा खा रहे हैं तो उसके बाद दूध न पी लें।
<laughs> हम्म। हम्म। हाँ।
तो कुछ चीज़ों का ख्याल भी रखना चाहिए। इसी तरह से मौसम का भी ख्याल रखना चाहिए कि किस मौसम में क्या खाना है हमको, है ना?
बिल्कुल। क्या खाया जाए, हाँ। लेकिन अगर इन सब रसों में अगर हम मीठे की बात करें तो मीठे का बहुत ज़्यादा महत्व होता है और मीठे में भी अगर शक्कर की बजाय अगर शहद की बात की जाए तो उसकी गुणवत्ता भी बढ़ जाती है और भाव भी बढ़ जाते हैं <laughs> क्योंकि उसमें शहद की मिठास है।
हम्म। हम्म, क्या बात है, क्या बात है, ये बात तो बिल्कुल सही है। इसीलिए बोली भी कही जाती है कि बिल्कुल शहद जैसी मीठी है, उनकी हंसी भी शहद जैसी है, तो बोलते हैं तो बिल्कुल लगता है कि शहद टपक रहा है।
हाँ।
तो मतलब कुछ चीज़ों में ऐसी बातें होती हैं और शायद इसीलिए जो शहद बनाती है मधुमक्खी, उसका अपना अहम रोल है और भूमिका है उस पूरे, यूं कह सकते हैं ना कि केवल हमारे तुम्हारे जीवन में नहीं, केवल मिठास में नहीं, बल्कि ये पूरी भौगोलिक जो स्थिति है और जीव जंतु है, पर्यावरण है, उनकी पूरी जो संतुलन बनाए रखने में उसकी दिनचर्या चलती रहे, उसमें बहुत महत्वपूर्ण है।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। हम्म। हम्म। तो इतना महत्व है कि हम ये दिन मनाते हैं, यानी कि आज है विश्व मधुमक्खी दिवस और प्रत्येक वर्ष 20 मई को विश्व स्तर पर यह दिन मनाया जाता है।
हम्म। जी हाँ,
और आज ही के दिन आधुनिक मधुमक्खी पालन की तकनीक का जनक कहे जाने वाले व्यक्ति एंटोन जानसा का जन्म 1734 में स्लोवेनिया में हुआ था। मधुमक्खी दिवस को मनाए जाने का उद्देश्य, जैसा कि आपने बताया कि एक तो पारिस्थितिकी तंत्र के लिए मधुमक्खियों और अन्य परागणकों के महत्व, योगदान और उनके संरक्षण के बारे में जागरूकता बढ़ाना है।
बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये सबसे बड़ी परागण करता है, यानी पॉलिनेटर हैं ये।
हम्म। जी।
तो क्योंकि इनसे पॉलिनेशन बहुत अच्छा करती हैं ये सबसे ज़्यादा।
हम्म।
तो दुनिया के खाद्य उत्पादन की अगर हम बात करें, जो हमने जैसे कहा ना कि पॉलिनेशन बहुत ज़रूरी है, तो ये लगभग 33 से 35% मधुमक्खियां ही करती हैं।
हम्म।
तो अब इस तरह से हम कह सकते हैं ना मंजू की जो खेती आदि होती है, जो कुछ भी होती है, वो उसमें इनकी बड़ी सक्रिय भूमिका है।
हम्म। जी। हम्म।
तो जैव विविधता के संरक्षण, प्रकृति में पारिस्थितिक जो संतुलन है और प्रदूषण को कम करने में भी सहायक है इस तरह से देखा जाए तो।
हम्म।
और आज के दिन मधुमक्खियों के संरक्षण और मानवता के लिए, यानी हम सब के लिए, हर जीव जंतु के लिए उनके महत्व पर भी प्रकाश डाला जाता है।
जी।
पहला अगर हम दिवस मनाने की बात करें तो ये 2018 को मनाया गया और ज़ाहिर है 20 मई को मनाया गया था।
जी, बिल्कुल। मधुमक्खियाँ बड़ा कठिन परिश्रम करती है। जैसे देखिए ना, एक यानी कि एक चम्मच शहद बनाने के लिए उनको कितने फूलों के ऊपर जाना पड़ता है, उसका रस निकालना पड़ता है।
हाँ। बिल्कुल।
ये बहुत कठिन प्रक्रिया है, बहुत कठिन परिश्रम है।
जी।
तो उनके परिश्रम की वजह से ही प्राणी, पौधे और पर्यावरण लाभान्वित होते हैं। पराग को एक फूल से दूसरे फूल तक ले जाकर मधुमक्खियाँ और अन्य परागणकर्ता हमारी मदद करते हैं, क्योंकि इसी वजह से हमें फल व बीज बहुतायत में प्राप्त हो पाते हैं। और केवल इतना ही नहीं रेणु जी, अधिक विविधता और बेहतर गुणवत्ता वाले खाद्य पदार्थ भी इसी वजह से हमें प्राप्त होते हैं।
प्राप्त होते हैं, बहुत सारी विविधता आ चुकी है, बहुत सारे और प्रयोग, और शायद इन्हीं से हमने सीख भी लिया कि हम और भी नए प्रयोग भी करें, इंसानों ने ये भी सीख लिया।
जी। जी, बिल्कुल, क्रॉस पॉलिनेशन जो होता है उसकी वजह से।
जी, वो भी हमें इंसान ने इन्हीं की वजह से सीखा है।
जी।
मधुमक्खियों और पक्षियों की वजह से ही फ़सलों के उत्पादन में वृद्धि हुई।
हम्म।
इनसे कई पौधों से हमें दवाएँ मिलती हैं, खाद्य पदार्थ मिलते हैं और बीजों का उत्पादन बढ़ता है, जिसकी वजह से हम नई फ़सलें आसानी से उगा सकते हैं।
हम्म।
यानी मधुमक्खियाँ हमारे दोस्त भी हैं, बहुत सहायक हैं, क्योंकि फ़सलों के उगाने के लिए केवल धूप, मिट्टी और पानी, जैसा कि हम सब जानते हैं कि भाई धूप मिल गई, मिट्टी है, पानी हो गया, ऐसा नहीं है, बल्कि कीट पतंगों और इन मधुमक्खियों का बहुत विशेष योगदान है।
हम्म। बिल्कुल, अगर पॉलिनेशन नहीं होगा तो उसमें फल नहीं आएँगे, इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है।
जी।
ऐसे में मधुमक्खियों के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए और उनके उन्हें खतरों से बचाने के लिए भी ये दिवस मनाया जाता है। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि मानवीय गतिविधियों के कारण परागण करने वाले कीट पतंगों का जीवन जो है अब ऐसा लग रहा है कि खतरे में है। उनके महत्व और सुरक्षा को लेकर लोगों में जागरूकता लाना आवश्यक है। मधुमक्खी से जुड़ी जो एक खास बात है वो यहाँ हम बताना चाहते हैं कि ये किसी भी तरह की रोगजनक बैक्टीरिया या वायरस नहीं छोड़ती है।
हम्म।
जैसा कि बहुत सारे कीट पतंगों का ये गुण होता है कि वो ऐसे कुछ वायरस छोड़ देते हैं जो हमारे लिए यानी इंसानों के लिए हानिकारक होते हैं।
हम्म। हानिकारक होते हैं। यहाँ तक कि जैसे कि अगर कबूतर से भी अक्सर लोग कहते हैं कि उनको कोई कोई संक्रमण हो गया और वो ऐसे बीमार पड़े कि पूछो मत।
हाँ। हम्म।
लेकिन हाँ, मधुमक्खियाँ जहाँ वहाँ हों, क्योंकि वो बहुत परिश्रम कर रही हैं, तो उन्हें छेड़ा न जाए और उन्हें छोड़ दिया जाए, क्योंकि अगर आपने छेड़ दिया तो आप छिड़ जाएँगे और आप जिस तरह से परेशान होंगे कि कोई बचाने वाला नहीं होता है।
हम्म। हाँ। <laughs> हाँ।
मंजू, यहाँ तक कि यहाँ भी हमने देखा है कि कई बच्चे जो हैं वो अपने जान से हाथ धो बैठे, बहुत ज़्यादा अगर मधुमक्खी ने काट लिया, और जाहिर है कि उन्होंने कहीं ना कहीं उन्हें तंग किया था।
बिल्कुल। जी। हम्म।
लेकिन मधुमक्खी इतनी महत्वपूर्ण है, शायद इसीलिए हम ये बताना भूल गए कि आज हम व्यंजन विधि के बारे में, सत्तू के बारे में बताएँगे।
हम्म। जी।
और <laughs> सभी मधुमक्खियों को ढेर सारी बधाई और हम सबको भी बधाई कि ये दिवस है आज।
हाँ। हम्म।
और बच्चों की रुचि जाने कि क्यों महत्वपूर्ण है, इसके बारे में बहुत सारी विस्तार से चर्चा करेंगे।
बिल्कुल, और सखी विशेष के अंतर्गत शांता कालिदास गांधी की हम बात करेंगे और आज सुमित्रा नंदन पंत जी की जयंती है तो इस विषय पर भी हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। और साथ ही हम ये भी कहना चाहते हैं कि अगर आप कल, आज और कल को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो ये भंवरों की गुंजन और पक्षियों की चहचहाट रहना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए प्रयास हमें ही करने होंगे, है ना?
हम्म। हम्म। हम्म तो भाई ऐसा नहीं है कि केवल आप भंवरों को संभाल कर रखेंगे तो हो जाएगा। उन्हें जो चीज़ चाहिए वो वातावरण और वो पूरा कहना चाहिए ना कि इको फ्रेंडली एटमॉस्फेयर पूरा आपको बना के रखना है और पूरी सब चीज़ों का ख्याल रखना होगा।
<laughs> हम्म। जी।
और प्रकृति हमारी सहायक है, हमारे ज़िंदा रहने के लिए प्रकृति का रहना बहुत ज़रूरी है, इस बात को भी ख्याल रखना होगा, है कि नहीं?
हम्म। बिल्कुल। आज सखी विशेष के अंतर्गत हम शांता कालिदास गांधी की बात करते हैं रेणु जी। तो शांता कालिदास गांधी एक थिएटर निर्देशक, नर्तकी और नाटककार थी। उन्हें उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था और उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ चौरासी तक वे राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की अध्यक्ष रहीं। आपका जन्म 20 दिसंबर 1917 को नासिक में हुआ। वे अभिनेत्री दीना पाठक, जो कि पहले गांधी थी, और तरला गांधी की बहन थी, जो पहले मंच कलाकार थी।
हम्म तो शांता जी ने 1932 में पुणे के एक प्रायोगिक आवासीय विद्यालय प्यूपिल्स ऑन स्कूल में दाखिला लिया और वहाँ से बाद में वो मुंबई चली आई। बाद में उनके पिताजी ने उन्हें चिकित्सा का अध्ययन करने के लिए इंग्लैंड भेज दिया, लेकिन जल्द ही उनके पिता ने वापस बुला लिया क्योंकि यूरोप में द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो रहा था। इस प्रकार से जो संभावित चिकित्सा कैरियर जो है वो लगभग उनका समाप्त हो गया।
बिल्कुल। इसके बाद वे उत्तराखंड के अल्मोड़ा में स्थित उदय शंकर के Uday Shankar India cultural centre में शामिल हो गई और अध्ययन किया। 1942 में इसके बंद होने तक वो वहीं रही। इसके तुरंत बाद Shanta ji little ballet troupe Bombay, जो कि अब मुंबई है, में इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन की डांस विंग की पूर्णकालिक सदस्य बन गई।
और इस एसोसिएशन में उन्होंने अपनी युवा साथी बहनों और बैले मंडली के साथ मिलकर भारत, अमर, मनुष्य और मशीन जैसे कई प्रसिद्ध बैले का निर्माण किया।
हम्म।
इन्होंने 1950 के दशक में रविशंकर, शांतिवर्धन और कई अन्य कलाकारों के साथ भारत की जो बाद में आधुनिक भारतीय नृत्य, थिएटर और संगीत में अपने दम पर प्रसिद्ध हुए।
बिल्कुल। उन्नीस सौ बावन में उन्होंने अनौपचारिक पाठ्यक्रम के साथ दक्षिण गुजरात में नर्मदा नदी के तट पर निकोरा गांव में बच्चों के एक समूह के साथ काम करना शुरू किया। उन्नीस सौ अट्ठावन में शांता गांधी को दिल्ली बुलाया गया क्योंकि एशियाई रंगमंच संस्थान की स्थापना की जा रही थी। वो उसमें प्राचीन भारतीय नाटक के एक प्रोफेसर के रूप में शामिल की गई। अगले वर्ष जब इसका राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय में विलय हो गया तब भी उन्होंने वहां पढ़ाना जारी रखा।
आने वाले वर्षों में फिर इसी तरह से उनकी यात्रा चलती रही। उन्होंने कई प्राचीन संस्कृत नाटक और नाटककारों के कामों को पुनर्जीवित किया, पुनर्स्थापित किया, प्रचलित किया उनको।
कालिदास, भास, विशाख दत्त और भवभूति से शुरुआत उन्होंने की। संस्कृत नाटककार भास को मध्यमव्य योग और उरुभंगा की अपनी प्रस्तुतियों के माध्यम से उन्होंने पुनर्जीवित कर दिया, एक तरह से कहना चाहिए।
जी। हम्म।
और शांता जी ने गुजरात में भवई लोक रंग, जो लोक रंगमंच है उसको भी पुनर्जीवित किया, जो आज भी उतना ही प्रचलित है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने ऐतिहासिक नाटक रजिया सुल्तान भी लिखा, जो बहुत लोकप्रिय हुआ।
बिल्कुल। और एक नाटककार के रूप में उन्हें प्राचीन भारतीय संस्कृत नाटक और लोक रंगमंच को आधुनिक भारतीय रंगमंच में पुनर्जीवित करने में एक प्रारंभिक अग्रणी के रूप में याद किया जाता है। उनके प्रसिद्ध नाटकों में एक जसमा ओडन भी है, जो एक गुजराती किंवदंती पर आधारित है। गुजराती भवई शैली में नाटक का निर्माण समकालीन भारतीय रंगमंच में एक मील का पत्थर बन गया और आज सबसे लोकप्रिय भावों में से एक है।
बिल्कुल। और ऐसा नहीं है कि उन्होंने सिर्फ रंगमंच की ही अप, तरफ अपना रुख रखा, बल्कि साहित्यिक करियर की अगर बात करें तो वो भी बहुत अच्छा रहा।
हम्म।
नाटकों के अलावा उन्होंने एक लघु कहानी संग्रह उगाता छोड़ उन्नीस सौ इक्यावन में लिखा और गुजराती में एक उपन्यास अविनाश उगाता छोड़ उन्नीस सौ इक्यावन में लिखा और उन्नीस सौ बावन में अविनाश लिखा।
हम्म।
फिर 1948 की उनकी एक रचना जो है गुजरातन ने पगले पगले में प्राचीन और आधुनिक महिलाओं के पूरे चरित्र को रेखांकित किया है, चित्रित किया है।
बिल्कुल। उनके योगदान के लिए उन्हें पद्मश्री सम्मान से तो सम्मानित किया गया ही, इसके अलावा निर्देशन के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए वर्ष 2001 में उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया और 6 मई 2002 को वे इस संसार से विदा हो गए।
हम्म। विदा हो गई। और जैसे तुमने कहा था ना, कल आज और कल, तो ये तो हो गई हमारे अतीत की बात, बहुत समृद्ध रहा है।
हम्म।
निखत जरीन जो है मुक्केबाज हैं, जिन्होंने अभी गुरुवार को ही एक बावन किलोग्राम में स्वर्ण पदक हासिल किया, तो देश का नाम रोशन किया, उन्हें ढेर सारी बधाई देती हैं, दे देते हैं हम, क्योंकि पाँच जीरो से सीधे उन्होंने हराया इस्तांबुल में ये जो आ, हो रही थी प्रतियोगिता, उसमें उन्होंने एक तरफा फाइनल में थाईलैंड की जिटपोंग जुटामस को ये हराया।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल, बधाई देते हैं। प्रतियोगिता। हम्म। हम्म।
और ये तेलंगाना की हैं, इनसे अभी बहुत सारी उम्मीदें हैं। वैसे तो बहुत लंबा इतिहास है ये, चार साल में ये पहली बार स्वर्ण पदक आया है हमारे देश में मुक्केबाजी में, तो भाई इसके लिए तो बधाई बनती है।
जी, तो बिल्कुल हमारी सखी को बहुत बहुत बधाई।
<laughs> तो
तो अब देखिए, बच्चों की अगर हम बात करें ना रेणु जी, तो उनकी रुचियों को जानना बहुत ही ज़रूरी है कि यूं तो वैसे तो हर माता पिता अपने बच्चों को लेकर बहुत आशा आशाएं रखते हैं उनसे और उसके लिए वो काफ़ी प्रयास भी करते हैं कि वो अपनी आशाओं पर खरे उतरें, लेकिन इस दौरान कभी कभी वो ये बात भूल जाते हैं कि वाकई में उनका बच्चा चाहता क्या है।
हम्म। बिल्कुल।
इसके अलावा वे अपनी इच्छाएं भी बच्चों पर बहुत थोपने लगते हैं, जो कि ठीक नहीं है।
हाँ, अब देखो ऐसा होता है ना मंजू कि अगर हम कुछ बनना चाह रहे थे, हमने वो नहीं मिल पाया किसी तरह से, हो सकता हमारे में क्षमता नहीं थी या हमारे माता पिता ने उतना सहयोग नहीं दिया कुछ, या वातावरण कुछ ऐसा हुआ या कुछ भी हाँ क्षमता नहीं थी, लेकिन नहीं बन पाए तो अब लगता है कि कुछ अपने सपने पूरे कर लिए जाएँ बच्चों से, तो भाई ऐसा ना करें क्योंकि आपके अरमान जो थे वो ठीक है अपनी जगह, लेकिन अब जो बच्चा है आपके सामने उसके अपने कुछ अरमान होंगे और उसके साथ साथ उसकी क्षमता क्या है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। हाँ, या हमारी क्षमता भी नहीं रही होगी। हम्म। <laughs> जी। हम्म। हम्म।
इस पर एक बात बहुत महत्वपूर्ण लगती है, दीपावली के दूसरे दिन जब पूजा होती है तो बच्चों, जो सबसे छोटा बच्चा होता है उसके सामने बहुत सारी ऐसी सामग्रियां रखी जाती हैं।
हम्म। हाँ।
थी पहले पूजा जब की जाती थी कि कलम रख दी जाती है, कुछ संगीत के यंत्र रखे जाते हैं और भी चीज़ें रखी जाती हैं, रंग रखे जाते हैं कि उसकी रुचि कला में है, संगीत में है, कि पढ़ने लिखने में है।
जी। हाँ। हम्म।
तो उस ज़माने में जब इस तरह से इस बात का ध्यान रखा जाता था कि बच्चे की रुचि किस में है, वो किस पर हाथ रख रहा है, थोड़े पैसे भी रखे जाते थे, हो सकता है ये व्यापार में जाए, तो इस तरह से उसकी रुचि समझने की कोशिश की जाती थी।
हम्म। जी। हाँ। हम्म।
तो आज अगर हमको ये समझना है तो ये नहीं सोचना चाहिए हम कुछ नया करने जा रहे हैं, ये हमारी परंपरा रही है ना।
जी। बिल्कुल। हाँ, तो ये आज ये जो बात अभी बताई ना रेणु जी आपने, इसे एक बार फिर मुझे इस बात का आभास हुआ है कि हमारी परंपराएं कितनी समृद्ध परंपराएं रही हैं।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
और देखिए बच्चों की रुचि का उस समय भी इतना ध्यान रखा जाता था कि उन चीज़ों में से जिस चीज़ पर बच्चा हाथ रखे या जिस चीज़ का चुनाव करे तो ये समझा जाता था कि बच्चों की रुचि इस चीज़ में है तो हमें इस चीज़ में इसे आगे बढ़ाना है।
हम्म। बिल्कुल।
तो आज का ज़माना तो उससे अब कहीं आगे की सोच रखता है, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी है। और अगर रोजगार के साधन की भी बात करें हम तो अब बहुत व्यापक रूप से ये बातें हो चुकी है।
हम्म।
पहले एक सीमित साधन थे, लेकिन अब साधनों की कमी भी नहीं है।
बिल्कुल सही बात है।
तो अब तो हमें विशेष तौर पर इस बात का ख्याल रखना चाहिए।
रखना चाहिए, उसके साथ साथ बच्चों को उस सब की जानकारी देनी चाहिए।
हम्म।
बहुत हद तक हम हमारे जैसे लोग हैं, अगर पीढ़ी के लोग, उनको उतनी जानकारी नहीं है तो बल्कि आप उसकी जानकारी हासिल करें।
जी।
और बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं, जैसे अगर हमने उस बच्चे की बात की या हम लोगों ने अपने संस्कृति की बात की, तो बच्चा उस समय अबोध रहता है, तो आप उसी पर न निर्भर करें कि हाँ ऐसा ही है, वो सारे आप आयाम नहीं दे सकते, लेकिन एक प्रतीक है कि हाँ उसकी रुचि का हमें सम्मान करना है, तो देखें उस पर, तो उन सारी चीज़ों की जानकारी आप हासिल करें।
हम्म। हम्म।
ऐसा ना सोचें कि अब बच्चे ने तो यही कहा था, हमने करवा दिया, है ना।
<laughs> जी, उसका उचित मार्गदर्शन करना भी उतना ही आवश्यक है, क्योंकि शुरुआत में तो जो चीज़ उसे लुभाती है वो उस चीज़ को ले लेता है, लेकिन बाद में जैसे जैसे वो बड़ा होता है हमें पता चलता है कि इसकी रुचि किस तरफ जा रही है, इसका रुझान किस तरफ है।
जी बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इस बात का ध्यान रखते हुए हमें उसका उचित मार्गदर्शन करना चाहिए। और
क्योंकि बच्चों का रुझान किसी तरफ होता है, कभी-कभी बच्चे अपने मित्रों को देखकर या अपने किसी बड़े को देखकर उसको आदर्श मान लेते हैं, और या कभी उनकी रुचि पैसे की तरफ है तो सोचते हैं इसमें पैसा बहुत है या ये बड़ी आसानी से हो जाएगा, कर लेंगे, तो कुछ ऐसा तो नहीं कि इस वजह से ये उस तरफ जा रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
तो इसको भी आपको देखना होगा, उसकी रुचि देखनी होगी, उसकी सामर्थ्य देखनी होगी, बाद में अपना तो पॉकेट देखना ही होगा, है ना।
<laughs> जी, वो तो बहुत ज़रूरी है ये। और शुरुआत होती है पढ़ाई के स्तर से।
बिल्कुल। जी।
पढ़ाई में जैसे बच्चा चौथी, पांचवी या छठी में आ जाता है तो उस समय विषयों के चुनाव को लेकर के बहुत बड़ी एक समस्या रहती है।
समस्या रहती है और मतलब बड़ी बहस होती है उस पर कहना चाहिए और करना चाहिए लेकिन।
हाँ, माता-पिता हाँ, माता-पिता चाहते हैं कि हमारा बच्चा तो विज्ञान पढ़े, साइंस पढ़े, हमारा बच्चा डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बच्चे की रुचि कला में होती है या फिर कॉमर्स में स्ट्रीम में वो जाना चाहता है।
बिल्कुल। जी।
तो सबसे पहली बात तो यहीं पर आकर के शुरू होती है कि बच्चे की रुचि का हम ध्यान रखें कि अगर वो कला के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहता है तो उसे ऐसा ना समझे कि भाई आर्ट का क्षेत्र तो अरे ये उसमें क्या करेगा, क्या काम कर लेगा। कई माता-पिता की ये सोच होती है।
हाँ, उसमें कुछ ऐसे हाँ, सोचते हैं कि जैसे कि पहले भी ऐसा होता था हम लोगों के समय में भी कि अगर एमएससी कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं तो अच्छा वो ज़्यादा मतलब होनहार है, वो ज़्यादा सक्षम है, वो ज़्यादा बुद्धिमान है, ऐसा माना जाता था।
जी। हाँ।
लेकिन अब तो आप सब देख रहे हैं कि यहाँ तक कि खेल में भी एक अपना व्यवसाय है, खेल अपने आप में एक व्यवसाय हो गया है, ग्लैमर भी है साथ में, पैसा भी है और उसमें दमखम भी बहुत लगता है।
हम्म। जी।
ऐसा नहीं है कि केवल खेल खेल के आप सब कुछ हासिल कर लेते हैं, खेल नहीं मिलता।
खेल खेल में खेल नहीं खेला जा सकता।
बिल्कुल सही बात है। तो उसमें भी आपको अगर शीर्ष पर पहुंचना है तो पूरा आपको जोर शोर लगाना पड़ता है, अनुशासन में रहना होता है, आर्मी में जाना है, किस क्षेत्र में जाना है, तैराकी में जाना है, बहुत सारे आयाम हैं, मार्केटिंग है, प्रोडक्ट की डिजाइनिंग है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें पता भी नहीं है और अब तो बहुत स्पेसिफिक भी होता जा रहा है, है ना?
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी, और बहुत सारे माता-पिता को ऐसा भी देखा गया है ना कि दूसरे बच्चों से बहुत कंपैरिजन करते हैं कि अरे उसका बच्चा देखो वो वो लाइन में गया है, ऐसा देखो इतना आगे बढ़ गया है, इतना पैसा कमा रहा है।
हम्म।
यहाँ तक कि वो अपने खुद के दोनों बच्चों में भी बहुत ज़्यादा तुलना करते हैं उसकी।
हाँ, तुलना करते रहते हैं, बिल्कुल सही है।
तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि हर बच्चे की क्षमता अलग-अलग होती है और रुचियाँ भी अलग-अलग होती है, तो इस बात का ख्याल भी रखना ज़रूरी है।
ख्याल रखना चाहिए बच्चों की। जैसे हमने शॉर्टकट की बात कही, कभी-कभी माता-पिता के मन में भी आता है कि अरे देखो उसने वो वाला कोर्स चुना था और तीन वर्ष में वो निकलकर नौकरी भी करने लगा, तुम अभी तक पढ़ ही रहे हो, तुमने पाँच साल वाला क्यों किया?
हम्म। जी।
तो ये भी कहीं तो आप नहीं कर रहे हैं। तो ज़रा सा आप अपने ऊपर दृष्टि दौड़ाएं, देखें कि आपके घर में क्या हो रहा है, आप दोनों बच्चों में भेदभाव तो नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
ये तो तुमने जैसे कहा कि दो बच्चों में, तो कभी-कभी दोनों बेटों में तो करते ही हैं, लेकिन बेटे-बेटी में बड़ा फर्क हो जाता है। तो इन सारी चीज़ों का ख्याल रखें, उन्हें पूरा पूरा मौका दें।
हम्म।
और अक्सर जो हम बातें करते हैं, हम जैसे अब हमने बातें करते हैं, किसी भी खिलाड़ी की बात करते हैं, तो बराबर हम देखते हैं कि उनमें जब माता-पिता जब उनको सहयोग देते हैं तब वो उस मकाम पर पहुंचते हैं जिसकी कि हम यहाँ इस प्लेटफॉर्म से चर्चा कर पाते हैं, है कि नहीं?
हम्म। हम्म। बिल्कुल, और बहुत सारे माता-पिता अपने बच्चों की केवल और केवल कमजोरियों की तरफ ही ध्यान देते हैं और बार-बार उन्हें इस बात का याद याद दिलाते हैं या फिर उनको रिमाइंड करवाते रहते हैं कि तुम्हारे अंदर ये कमजोरी है, ये कमजोरी है, लेकिन उनके अंदर जो विशेषताएं होती है उसका कभी वो जिक्र नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
और जब बार-बार कमजोरियों का जिक्र करते हैं तो बच्चा कहीं ना कहीं कुंठित हो जाता है, कुछ भावनाएं उसके मन में ऐसी आ जाती है और उसे ऐसा लगता है कि मैं तो किसी काम का ही नहीं हूँ या मैं क्या कर सकता हूँ।
कुंठित हो जाता है,
जब ऐसी भावनाएं उसके मन में घर कर जाती है तो जो उसकी क्षमताएं होती है वो भी कहीं ना कहीं उसके काम नहीं आती है, दब के रह जाती है।
दब कर रह जाती हैं। बिल्कुल सही बात है, वो भी समाप्त हो जाती हैं।
हम्म।
इसके विपरीत भी होता है, कभी-कभी हम सिर्फ प्रशंसा करते रहते हैं और उसकी खामियों की तरफ ध्यान नहीं देते और उसको सुधारने की कोशिश नहीं करते।
हाँ। जी। हम्म।
तो ठीक है, बच्चा अपना है, बहुत प्यार होता है, लेकिन थोड़ा सा निष्पक्ष रह के तटस्थ भाव से देखें और एक ऐसा मान के चलें कि ये कोई और का बच्चा है, इसमें एकदम हमें ईमानदारी से देखना है कि इसके में क्या खूबियां हैं, क्या नहीं है, भविष्य में क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, फिर कुछ निर्णय लें, है ना?
हम्म। तभी हम ईमानदारी से फैसला कर पाएंगे।
बिल्कुल, क्योंकि समय से काम करना बहुत ज़रूरी है और ये काम जो है बच्चों के भविष्य की जो ज़िम्मेदारी है वो भी समय रहते ही कर लेनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये नहीं सोचना चाहिए कि कोई बात नहीं, स्नातक कर लेने दो उसके बाद सोचेंगे।
जी। हाँ।
तो शुरू से अगर आप दृष्टि रखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा बिल्कुल कि बच्चा क्या करना चाह रहा है और क्या कर सकता है और आप किस हद तक उसकी मदद कर सकते हैं, है ना?
हाँ। हाँ, और समय से करने की जो बात करी ना रेणु जी अभी आपने, तो मुझे एक बात का ख्याल आया कि हम अक्सर क्या होता है ना कि जैसे घर में माता पिता, दादा दादी वगैरह है, घर का कोई एक बड़ा व्यक्ति बच्चों को किसी बात के लिए टोकता है और कहता है कि देखो ये तुम काम समय से किया करो, तो दूसरे लोग जो होते हैं बड़े प्यार करते हैं बच्चों से और इसी प्यार के वशीभूत होकर के वो ये बात कहते हैं अरे रहने दो, कर लेगा ना, थोड़ा बड़ा होगा उसके बाद कर लेगा।
हम्म। क्या?
तो ये जो बात है ये कहीं ना कहीं ठीक नहीं है। अगर एक व्यक्ति कोई बात समझाइश के हिसाब से कह रहा है तो उसे कह लेने दीजिए, ताकि वो भी अगर सोच समझ कर ही कह रहा है और अगर जो काम समय पर करना है वो नहीं हो पाएगा तो आपने जैसा कहा कि बहुत देर हो जाएगी करियर बनाने में, पढ़ाई में या व्यवसाय में देर भी हो सकती है।
बिल्कुल। जी हाँ। बिल्कुल। देर हो सकती है, इसलिए जैसे तुमने कहा कि अगर कोई काम कह रहे हैं तो एक तो अगर गलत भी कह रहे हैं कोई बड़े, तो बड़ों के सामने दूसरे बड़े को न टोके तो ज़्यादा बेहतर है।
हम्म।
बच्चों में ये आदत पड़ जाती है कि अच्छा ये तो आपस में ही इनकी नहीं है, जम जम रही है तो हम भी कभी भी कुछ भी मना कर सकते हैं।
हाँ, तो एक ने कहा तो दूसरे के पास चले जाएं।
इस बात का ख्याल, काटने की आदत नहीं रहनी चाहिए।
<laughs> जी।
दूसरा एक बात और है कि धीरे धीरे इस तरह से बचपन से जिम्मेदारियां देते रहना चाहिए, तभी हम भविष्य के प्रति भी बच्चे जिम्मेदार होंगे।
जी। हम्म।
काम छोटे छोटे ही हों, जैसे कि अपना बस्ता रखना है, खाना खा के उठना है तो बर्तन हटाना है, या पानी अपने आप लेना है, अगर पानी पी लिया तो गिलास सही जगह पे रखना है।
जी।
इन सारी चीज़ों का जो है ना एक तरह से कह सकते हैं जिम्मेदारी ही है।
हम्म।
तो जिम्मेदारी का जो है ना बीज जो है वो आप शुरू से डालते रहेंगे बच्चों में तो बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां उन्हें बड़ी आसानी से मतलब कर लेंगे पूरी।
जी। हम्म।
फिर देखिए कितने भविष्य में मजबूती से आगे बढ़ेंगे, उनके पैर मजबूत रहेंगे और उनके पैर मजबूत तो हम सब मजबूत, है ना?
बिल्कुल, हमारी भी जिम्मेदारी है रेणु जी कि बातों के बीच गातों का तड़का लगता रहे।
हम्म, गीत सुना दें। <laughs> जी हाँ,
रेणु जी, आज हम सुमित्रा नंदन पंत जी को भी याद कर रहे हैं उनकी जयंती पर।
बिल्कुल।
सुमित्रा नंदन पंत जी हिंदी साहित्य में छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक हैं और उनका जन्म कौसानी बागेश्वर में हुआ था। झरना, बर्फ, पुष्प, लता, भ्रमर गुंजन, उषा किरण, शीतल पवन, तारों की चुनरी, ये सब सहज रूप से उनके काव्य के उपादान बने और निसर्ग के उपादानों का प्रतीक व बिंब के रूप में प्रयोग उनके काव्य की विशेषता रही है।
और वहीं उनका व्यक्तित्व भी बहुत आकर्षक था, जैसे कि उनकी काव्य की खास विशेषता थी, वैसे ही गौर वर्ण, सुंदर सौम्य मुखाकृति, लंबे घुंघराले बाल, ये सब उन्हें सभी से बिल्कुल अलग मुखरित करता था।
हम्म। हम्म।
बहुत आकर्षक व्यक्तित्व था उनका। और उनके साहित्य सृजन की बात करें तो सात वर्ष की उम्र में जब वे चौथी कक्षा में ही पढ़ रहे थे तब उन्होंने कविता लिखना शुरू कर दिया था।
हम्म। हम्म।
वर्ष 1900 में उनका जन्म हुआ था और 1918 के आसपास तक वे हिंदी के नवीन धारा के प्रवर्तक कवि के रूप में पहचाने जाने लगे।
हम्म यानी बहुत कम उम्र थी 18 वर्ष की उम्र में।
हम्म बिल्कुल।
1926 में उनका प्रसिद्ध काव्य संकलन पल्लव प्रकाशित हुआ। 1938 में उन्होंने रूपाभ नामक प्रगतिशील मासिक पत्र निकाला। 1950 से उन्नीस सौ सत्तावन तक वे आकाशवाणी से जुड़े रहे और मुख्य निर्माता के पद पर उन्होंने कार्य किया। वाणी तथा पल्लव में संकलित उनके छोटे गीत विराट व्यापक सौंदर्य तथा पवित्रता से साक्षात्कार कराते हैं।
उनकी साहित्यिक यात्रा के तीन प्रमुख पड़ाव हैं। पहले तो वे कि छायावादी हैं, फिर दूसरे में वो समाजवादी आदर्शों से प्रेरित प्रगतिवादी हो जाते हैं और फिर तीसरे पड़ाव में अगर हम उन्हें देखें तो वो अरविंद दर्शन से प्रभावित है, आध्यात्मवादी हो जाते हैं।
हम्म।
तो इस तरह से वैसे तो कवि के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन कुछ उनकी और भी सुमित्रा नंदन पंत की बात अगर हम करें तो उनकी काव्य कृतियाँ हैं ग्रंथि, गुंजन, ग्राम्या, युगांत, स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूलि, कला और बूढ़ा चाँद, लोकायतन, चिदम्बरा, सत्यकाम आदि।
हम्म। बिल्कुल। उनके जीवन काल में उनकी 28 पुस्तकें प्रकाशित हुई, जिनमें कविताएँ, पद्य, नाटक और निबंध शामिल है। उन्होंने ज्योत्सना नामक एक रूपक की रचना की है। उन्होंने मधुज्वाल नाम से उमर खय्याम की रुबाइयों के हिंदी अनुवाद का संग्रह निकाला था और डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के साथ संयुक्त रूप से खादी के फूल नामक कविता संग्रह प्रकाशित करवाया।
हम्म क्योंकि भाई प्रयागराज में रहते थे दोनों।
जी।
<laughs> चिदम्बरा के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया और उसके संग संग काला और बूढ़ा चाँद के लिए 1960 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
हम्म।
1961 में उन्हें हिंदी साहित्य सेवा के लिए पद्म भूषण से सम्मानित किया गया।
बिल्कुल, आज उनकी जयंती पर हम उन्हें नमन करते हैं। और रेणु जी, अब थोड़ी सी आहार की बात भी कर ली जाए।
हम्म। हाँ बिल्कुल कर लीजिए, लेकिन उससे पहले ये भी बता दें कि भारत सरकार ने उनके सम्मान में डाक टिकट भी जारी किया था।
जी।
तो बड़े साहित्यकार और बहुत उम्दा लिखा, एक तरह से एक तो एक विविधता बहुत है उनकी रचनाओं में, ये बड़ी अच्छी बात है।
जी।
आ, लेकिन अब विविधता की बात आती है तो हम लोग भोजन में भी बड़ी विविधता ढूंढते हैं और सत्तू के बारे में हमारे बहुत सारे साथियों ने अपने अपने ढंग से लिखकर भेजा है क्योंकि सत्तू भी कई तरह से बनता है, चना जौ का बनता है, कुछ लोग केवल चने का सत्तू खाते हैं, कुछ उसमें और भी आहार अनाज मिला लेते हैं भुनकर।
<laughs> बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। और गर्मी में सत्तू का, का महत्व कुछ ज़्यादा बढ़ जाता है और इसका कारण यह है कि गर्मी के दिनों में सत्तू किसी एक वरदान की तरह होता है और इसके फायदों की वजह से इसे संपूर्ण आहार भी कहा जाता है और ये केवल स्वादिष्ट ही नहीं होता बल्कि ये पौष्टिक भी बहुत होता है और इससे पेट भरने के साथ साथ आहार की जो एक तृप्ति होती है वो भी हमें मिल जाती है।
तो बिल्कुल। हम्म अनाज है ना पूरा।
दूसरी बात हाँ और दूसरी बात यह कि गर्मी के दिनों में जब हम बाहर जाते हैं, कोई दूसरा भोजन अगर हम लेकर के जाएँ तो उसके बहुत जल्दी खराब होने की संभावना बनी रहती है। तो ये एक ऐसा खाद्य पदार्थ है कि इसे आसानी से कई दिनों तक बिना किसी प्रिजर्वेटिव के रखा जा सकता है।
जी।
हम अपने साथ रख सकते हैं और इसे बनाने के लिए किसी विशेष चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती।
बिल्कुल।
अगर आपके पास में पानी है तो पानी में घोल के पी सकते हैं आप, दूध है तो दूध में घोल करके पी लीजिए, या कई लोग ऐसा भी करते हैं कि इसमें कुछ मसाले वगैरह मिला करके, प्याज वगैरह काट करके इसका एक घोल जैसा बना करके उस तरह से भी इसे खाया या पिया जाता है।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल और इसी तरह से इसमें पाचक जैसा जो नमक आता है ज़ीरा और ये सब पड़ा हुआ वो सब भी मिलाकर सीधे सादा पानी में भी घोल के पिया जा सकता है।
तो हाँ। हम्म।
तो इसलिए ज़्यादा दिन चलता है। जो आजकल डिब्बा बंद आहार आता है ये कह सकते हैं कि हमारा पुरातन काल का जो है डिब्बा बंद आहार है और इंस्टेंट भी है, फास्ट फ़ूड कह सकते हैं इसको, क्योंकि इसको इसके लिए कहते भी घोला खाया घोला खाया और बढ़ गए।
हाँ <laughs> जी। बिल्कुल। हम्म।
तो आप अपने गमछे में उसको बाँध लेते हैं लोग और एक तरफ़ गुड़ बाँध लिया एक तरफ़ कोने में और एक तरफ़ वो बांधा और कहीं भी पानी मिला।
अच्छा। हाँ। हम्म।
कुछ लोग तो जब पुराने लोग भाई साफ़ सुथरा अगर कपड़ा लेकर चले तो कपड़े पे ही उसको सान लिया और उसकी लोई बना के खा लिया।
हम्म। अच्छा।
तो इस तरह से भी खा सकते हैं। तो आपको किसी भी साधन की ज़रूरत नहीं है उसके लिए कि कोई बर्तन चाहिए, कोई ख़ास जगह चाहिए, कोई ईंधन चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए।
हाँ। कितनी विविधता है देखिए एक ही खाद्य पदार्थ में।
हम्म जी बिल्कुल।
और आ, हमारे बड़े बुजुर्ग कितने समझदार थे कि उन्होंने इस बात का भी ख्याल रखा कि जब आप बाहर जाएं तब ऐसी कौन सी वस्तु साथ में लेकर के जाएं तो जिसको जब पकाने की ज़रूरत ना पड़े और जो खराब ना हो और आसानी से आप अपने वो यात्रा के दिन भी काट सकें, पेट भी भर जाए।
जी। बिल्कुल।
और सबसे बड़ी बात ये बहुत पाचक होता है, पेट के लिए भी अच्छा होता है। तो जब बाहर जाते हैं तो हाजमा कई बार दुरुस्त नहीं भी होता है, तब भी अगर ये खा लिया जाए तो भी कोई नुकसान नहीं होगा।
जी। नहीं होता। ख़ास तौर से चने का जो सत्तू होता है आज के समय में, ख़ास तौर से ये जो गर्मी का मौसम है, इसमें कुछ लोग नम नमकीन इसका शरबत बनाकर पीते हैं, कुछ लोग उसको शक्कर में केवल दो चम्मच लीजिए, एक गिलास में गुड़ या शक्कर मिला के पानी पूरा मिला के शहद भी डाल सकते हैं, तो वो घोल सकते हैं।
हम्म। हम्म। शहद भी डाल सकते हैं। <laughs> जी।
या तो नमकीन बनाना हो तो नमक, भुना ज़ीरा और थोड़ा सा काला नमक या मिला के आप उसको पी लीजिए, तो एक पूरा आहार हो जाता है।
बिल्कुल। हाँ, तो सबसे पहले हम बिल्कुल सत्तू थाली पीठ हम बताते हैं।
लेकिन हम कुछ व्यंजन बता दें ना। हम्म। जी।
उसके लिए सामग्री हमें चाहिए एक कप सत्तू, जो कि चने या जौ का जिसका भी आपके घर में हो या बनाते हो आप वो ले सकते हैं। एक प्याज लीजिए, दो हरी मिर्च, दो चम्मच हरा धनिया लीजिए, एक चम्मच थोड़ा सा दही लीजिए, आधा टीस्पून आप काली मिर्च ले लीजिए, चौथाई टीस्पून हल्दी, नमक स्वाद के हिसाब से और तेल आवश्यकता के हिसाब से लीजिए।
जी।
अब बनाना कैसे ये भी बता देते हैं। प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया बारीक काट लें और इन्हें सत्तू में डालकर शेष मसाले, दही और एक टेबल स्पून यानी कि एक चम्मच तेल मिलाकर पानी की मदद से नर्म आटा गूंथ ले, जैसा कि हम रोटी के लिए गूंथते हैं उस तरह का गूंथ ले।
गूँथते हैं।
अब नॉन स्टिक तवे पर या फिर जो लोहे का तवा है तो वो भी चल जाएगा। उस तवे पर थोड़ा सा सत्तू का मिश्रण रखकर अंगुलियों से उसे थपथपाकर गोलाई में फैला दें और हाथ में हल्का सा पानी लेकर गीला करते हुए अगर इस मिश्रण को हम फैलाएंगे तो ये बड़ी आसानी से फैल जाएगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं आएगी। और जब रोटी की तरह आप इसे पूरा फैला लें तो बीच बीच में थोड़े से उसके अंदर छोटे छोटे छेद कर दीजिए उंगली की सहायता से, ताकि उसके अंदर तेल डालें तो वो तेल चारों तरफ फैल सके।
जी।
और इस तरह से उसे फैला करके थोड़ा सा तेल डालिए और दोनों तरफ धीमी धीमी आंच पर उसे सेक लीजिए। और जब थोड़ा सा ये करारा हो जाए थाली पीठ तो इसे उतार लीजिए और फिर किसी भी चटनी के साथ या ऐसे भी खा लीजिए इसको।
हम्म। खाइए। दही से भी खा सकते हैं आप, आपकी जैसी मर्ज़ी हो वैसे आप खा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
अ, सत्तू के लट्टू बता दें, सबसे आसान है वैसे।
बिल्कुल बताइए।
सत्तू चूँकि भुना हुआ जौ हो चाहे भुने हुए चना हो इसका बनता है, इसलिए आपको इसको भुनने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
इसमें सादा सा आप देसी घी पिघला लें और शक्कर पीसी हुई अगर आपको पसंद है या या बूरा आपको पसंद है, जो भी आपको पसंद है वो ले लें।
बिल्कुल। हम्म।
और सबसे आसान है उसको बस मिलाना है, कहीं भुनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये पहले से ही भुना हुआ है, वो भी बेक्ड है, कह सकते हैं ना भड़बूजे या जो भूनते हैं ना कढ़ाई में जो बालू में, वैसे भुना हुआ है तो उसकी सौंधाहट अलग होती है।
हम्म। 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 हाँ जी बिल्कुल।
इसलिए इसमें सीधे आपको बस कड़क करके यानी मतलब पका कर घी को डालना है जितना आप चाहते हैं, और शक्कर मिला दीजिए और लड्डू बांध दीजिए, बस तैयार हो गया।
हम्म।
अगर आपको मेवा मिल उस पर सजाना है तो वो सजावट आप कर सकते हैं, छोटी इलायची भी डाल सकते हैं, लेकिन भाई अगर व्यक्तिगत तौर पे मुझसे पूछा जाए तो सत्तू की खुशबू इतनी अच्छी लगती है कि उसके साथ किसी भी मेवे इलायची की ज़रूरत महसूस नहीं होती है।
हाँ। हम्म। नहीं होती।
बिल्कुल।
<laughs> बिल्कुल। लेकिन रेणु जी, महिलाओं के लिए तो सच्चाई यही होती है कि उनका अधिकतर समय जो है वो रसोई घर में ही बीतता है और अनेक अनेक तरह के व्यंजन भी उन्हें प्रयोग करते रहने पड़ते हैं, बनाने पड़ते हैं, नहीं तो घर के लोग ये कहने लगते हैं आप रोज़ रोज़ यही क्या सब्जी बनाते हो, क्या सब्जी रोटी बनाते हो, कुछ और भी बनाया करो।
हम्म। तो चलो चलते हैं फिर। हम्म। सच बात है।
<laughs> तो चलिए अब सत्तू उत्तपम कैसे बनाया जाए ये हम जान लेते हैं।
हम्म।
उसके लिए सामग्री जो चाहिए वो है आधा कप सत्तू का आटा, आधा कप सूजी, दो कप दो चम्मच दही चाहिए, दो चम्मच मटर के दाने दरदरे पिसे हुए, दो चम्मच किसी हुई गाजर, ज़रा सा सोडा, खाने का जो सोडा होता है वो, नमक स्वाद के हिसाब से लीजिए, चार पांच कड़ी पत्ते लीजिए और चौथाई चम्मच अदरक का पेस्ट, चुटकी भर हींग चाहिए, छोंक के लिए राई चाहिए, इतनी सामग्री चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब इसकी विधि हम बता देते हैं। तो सबसे पहले तो सत्तू में सूजी, दही और नमक मिलाकर पानी की सहायता से इसे अच्छी तरह से फेंट लें और पंद्रह मिनट के लिए ढक करके इसे रख दें। उसके बाद एक पैन में तेल गरम करके उसमें राई का तड़का लगाएं, फिर कड़ी पत्ते, मटर, गाजर ये सब डाल करके थोड़ा सा चला लें और ये छोंक उत्तपम के मिश्रण में डाल देना है। मिश्रण डालने के बाद एक बार फिर से उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए।
जी।
उसमें हरा धनिया, बारीक कटी हरी मिर्च, अदरक का पेस्ट ये सब मिला लें और अंत में उसमें थोड़ा सा सोडा मिला लें।
हाँ।
अब क्या करना है कि एक नॉन स्टिक तवा लीजिए, उस पर तेल लगाइए और इस मिश्रण को फैलाकर दोनों तरफ से सेक लें और उत्तपम बना लीजिए, तैयार है। किसी भी चटनी के साथ खाइए इसे।
क्या बात है। तो भाई ये कहना चाहिए ना, नया पुराने का फ्यूजन हो गया, या यूं कहें कि उत्तर भारत का और दक्षिण भारत का फ्यूजन हो गया।
हाँ। <laughs> जी।
और इस तरह से हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। और हमारे एक साथी ने लिखा है कि भाई बुआ जी मैंने अभी जल्द ही चना और गेहूं का सत्तू आटा घर पर ही तैयार किया है, लेकिन इसके व्यंजन को बनाना नहीं जानती।
हम्म।
तो भाई आता है तो ये अच्छी बात है कि अभी जैसे मंजू तुमने बताया तो ये बना सकते हैं आराम से।
हाँ। बिल्कुल।
तो बनाइए, खाइए, खिलाइए। और सत्तू का पराठा तो बड़ा आ, कहना चाहिए कि बहुत प्रचलित है, सभी जानते होंगे, लेकिन फिर भी सबका थोड़ा थोड़ा तरीका अलग होता है।
हाँ। हाँ।
तो इसके लिए गेहूं का आटा लेना है आपको जितनी आपके घर में ज़रूरत हो।
हम्म।
चने का सत्तू अगर आप चाहें तो वो लें, जौ और चने का मिला हुआ भी आप ले सकते हैं। दो हरी मिर्च चाहिए कटी हुई, एक प्याज बारीक कटा हुआ, चुटकी भर अजवाइन, एक बड़ा चम्मच आम का अचार का मसाला, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच जीरा, नमक स्वाद के हिसाब से, और एक चम्मच तेल घी सेकने के लिए।
हम्म। जी।
आ, मतलब चम्मच तेल चाहिए और घी सेकने के लिए अलग चाहिए।
हम्म।
गेहूं के आटे में नमक अजवाइन डालकर मुलायम गूंथ लें और एक पैन में तेल डालकर जीरा तड़का लें।
फिर उसमें हरी मिर्च प्याज डालकर हल्का हल्का सा सेक लें उसको।
हम्म।
उसमें थोड़ा नमक, लाल मिर्च और अचार का मसाला जो हमने बताया आम का, वो डालकर मिश्रण को ठंडा कर लें। पहले तो मिला लें, फिर ठंडा कर लें, फिर उसमें सत्तू मिला दें। इस तरह से अब भरावन तैयार हो गया। तैयार आटे में सत्तू का भरावन भरकर पराठे बना लें। फिर कुरकुरे कुरकुरे पराठे आप दही से खाएँ, चटनी से खाएँ, बैगन के भरते से खाएँ, चोखे से खाएँ, जैसे भी खाएँ।
हम्म।
इसके संग संग आप चाहें तो इसमें प्याज नहीं भी डाल सकती हैं, अगर आप चाहें तो सादा डाल लें।
हम्म।
तब उसके लिए आपको थोड़ा थोड़ा पानी का छिट्टा देना होगा या आप तेल डाल सकती हैं सरसों का, उसमें थोड़ा सा कि बंध सा जाए।
जी। जी।
और आम के अचार की जगह अगर आपके घर में लाल मिर्च का अचार है तो आप उसको भी रिप्लेस कर सकती हैं आम के अचार की जगह। थोड़ा सा फ्लेवर बदल जाएगा और अलग अच्छा लगेगा।
बिल्कुल। हाँ, और लहसुन का अचार भी अच्छा लगता है वैसे तो।
हम्म बिल्कुल।
इसके अलावा रेणु जी, हम लिट्टी चोखा, जो कि उत्तर भारत की एक बड़ी प्रसिद्ध डिश है ये, तो लिट्टी चोखा बनाने के लिए भी आप इसका आ, आ, जो सत्तू है ये इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म। जी।
और राजस्थान में अगर देखें तो वहाँ दाल बाटी भी बहुत बनती है, तो जब बाटी बनाते हैं उसमें भी सत्तू का उपयोग किया जा सकता है।
जी। बिल्कुल।
पहले हम लिट्टी चोखा बनाने, लिट्टी बनाने में इसका किस तरह से उपयोग हो सकता है वो हम बताते हैं। तो उसके लिए दो कप आटा हमें चाहिए और आधा टीस्पून अजवाइन चाहिए, बाटी बनाने के लिए बताया जा रहा है।
जी।
टीस्पून अजवाइन और चौथा चौथाई चम्मच सोडा चाहिए, नमक स्वाद के हिसाब से चाहिए, मोयन के लिए और परोसने के लिए हमें घी चाहिए। ये आटा तैयार हो गया। अब उसके अंदर जो भरावन हमें भरना है उसके लिए हमें सत्तू की ज़रूरत होगी, तो वो भरावन किस तरह से तैयार करना है उसके लिए सामग्री है। एक कप सत्तू का आटा लें, एक चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च लें, दो चम्मच सरसों का तेल, नमक स्वाद के हिसाब से लीजिए, एक चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज, दो चम्मच अचार का मसाला, अगर आपको ठीक लगे तो लीजिए और नहीं पसंद हो तो नहीं लीजिए इसको।
जी।
एक चम्मच अदरक का पेस्ट लें, दो चम्मच नींबू का रस लें और थोड़ा सा काला नमक। तो अब करना क्या है कि सबसे पहले आटे में नमक, सोडा, अजवाइन और मोयन डालकर अच्छे से मिलाएं और पानी की सहायता से इसे सख्त गूंथ लें और करीब पंद्रह मिनट इसे ढक करके रख दें। ये तो आटा हमारा तैयार हो गया। अब भरावन की जो सामग्री हमने बताई थी अभी, उस सभी सामग्री को हमें अच्छी तरह से मिला लेना है। और यदि पिट्ठी जो बनाई है, यानी कि ये सब मिलाने के बाद जो पिट्ठी तैयार हुई है वो अगर सूखी लगे, कि ऐसा लगे कि भरावन नहीं भरा सकता है, तो उसमें एक दो चम्मच पानी डालकर इसे हम बिल्कुल गीला कर लें।
भरावन हाँ। वही छिट्टा दे दे थोड़ा सा क्योंकि वैसे तो सूखा भी भर जाएगा लेकिन खाते वक्त बहुत ज़्यादा सूखापन लगता है तो अगर आप उसमें थोड़ा सा तेल या तो डाल देंगे जैसे अचार का मसाला डालेंगे तो अब आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी नहीं तो आप थोड़ा पानी का छिट्टा दे सकते हैं।
हम्म। जी। जी। हाँ, तो वो सिकेगा तो तब भी उसमें थोड़े से पानी की मॉइस्चर की ज़रूरत होगी, तो वो अच्छी तरह से सिक जाएगा।
हाँ बिल्कुल जी। और एक बात और है जो ये आटा हमने गूंथा है इसको थोड़ा सा कड़ा रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा तो अच्छा क्रिस्पी बनेगा।
हम्म। बिल्कुल। अब अब जो गूथे हुए आटे की लोई को हाथ में लेकर उसे चपटा करके सत्तू के आटे का जो मिश्रण हमने तैयार किया वो भरकर अच्छे से बंद कर दें और फिर थोड़ा सा इसे चपटा कर दें और इन्हें धीमी आंच में अवन में सेक लें और सेकने के बाद घी में डुबो कर रख दें तो ये आपकी लिट्टी तैयार हो गई या बाटी कहें तो आप बाटी भी तैयार हो गए।
हम्म। लिट्टी और बाटी में वैसे हमारे साथी ज़्यादा बेहतर बताएं बताएंगे।
हाँ।
मुझे लगता है कि बाटी जो होती है वो जो बिना भरावन के बनती है उसको बाटी कहते हैं और लिट्टी जो होती है जिसमें कि ये भरते हैं सत्तू उसको बाटी कहते हैं।
रेणु जी मैं यहाँ आपको बता देना चाहती हूँ कि <laughs> राजस्थान में जो बाटी बनती है ना वो भी अलग अलग तरह के भरावन बन के उसमें कई बार लोग आलू का मसाला भर के भी उसकी बाटी बनाते हैं।
हाँ वही हमने कहा मुझे बहुत स्पष्ट नहीं है। हाँ बनाते हैं लेकिन इसीलिए उसको लिट्टी कहते हैं।
जी।
दोनों में इसीलिए फ़र्क होता है नाम में।
जी।
वहाँ नहीं प्रचलित होगा लेकिन जहाँ भरावन होता है शायद उसको। भरावन अलग अलग तरीके का सब तरीके का होता है ये बात बिल्कुल सही है।
जी।
वैसे हमारे एक साथी ने बहुत अच्छा लिखकर भेजा है।
हम्म।
कजरी तीज के दिन हमारी बेटी के ससुराल में एक दिन व्रत रखकर सारा दिन सिर्फ सत्तू खाते हैं चावल का चने का जौ का जो मन हो।
हम्म।
तो भाई इतनी तरह के सत्तू भी होते हैं कितनी अच्छी बात है।
अच्छा। <laughs>
चलिए फिर कभी उस तरह के सत्तू की बात करेंगे।
हाँ रेणु जी और अब हमारी नज़र जो है लिट्टी चोखा से हटकर घड़ी की तरफ चली गई है और घड़ी ने हमें इशारा किया है कि आज के कार्यक्रम को हमें यहीं विराम देना होगा।
हम्म। हम्म। जब पेट भर जाता है तो यही होता है। चलो।
<laughs> जी फिर मुलाकात होगी इस उम्मीद के साथ।
<laughs>
चलिए आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। इजाज़त दीजिए आप सभी को MANJU DWIVEDI।
और RENU CHATURVEDI का नमस्कार।
नमस्कार।
विविध भारती।